अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ perfect Kheer बनाने की रेसिपी। इस रेसिपी में हम ना तो Condense Milk का इस्तेमाल करेंगे, ना मिल्क पाउडर का इस्तेमाल करेंगे और ना ही किसी mawa का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन फिर भी हमारी Kheer बहुत ही परफेक्ट बनकर तैयार होगी। बिल्कुल बावर्ची स्टाइल, ढाबा स्टाइल, भटियारा स्टाइल ये बनकर तैयार होगी और सेम वही टेस्ट आपको मिलने वाला है। तो इस रेसिपी को एज it is follow कीजिएगा। बहुत ही आसान से इंग्रेडिएंट है, मामूली से इंग्रेडिएंट है, लेकिन टेस्ट में बहुत ही लाजवाब बनकर तैयार होती है। तो इस रेसिपी को फॉलो कीजिएगा, जिस तरीके से बताऊंगी उसी तरीके से, तो बहुत ही परफेक्ट आपकी Kheer बनकर तैयार होगी। रेसिपी अच्छी लगी होगी तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, ऑल नोटिफिकेशन का ज़रूर ऑन कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो स्टार्ट करें। यहाँ पर एक कढ़ाई को मैंने गैस पर चढ़ा दिया है, फ्लेम ऑन कर दिया है। उसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, करीब तीन से चार टेबल स्पून के बराबर, और फिर उसमें हम ऐड कर लेंगे दो लीटर के बराबर दूध। तो दूध आप कोई सा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, फुल फैट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर डेली आपके पास जो भी दूध आता है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। पानी शुरुआत में इसीलिए डाला है ना कि बाद में ना क्या होगा ना, नीचे जो है हमारी जो कढ़ाई है उसमें ना दूध जो है जलेगा नहीं, क्योंकि बहुत देर तक हमें इसे कुक करना है ना, तो ये मतलब कि ना जलेगा नहीं, नीचे लगेगा नहीं, ठीक है। तो ये देखिए दूध में हमारा अच्छे से बॉईल आ गया है, इस तरीके से ये उबाल हो रहा है। तो बस ये हमारा दूध अच्छे से बॉईल हो रहा है। तो इसको ना इस तरीके से स्क्रैप करते जाएंगे साइडों को और दूध में ऐड करते जाएंगे मलाई को, तब तक कि हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ देख लेते हैं हमें क्या करना है। तो इसे क्या करिए ना, अच्छी तरीके से उबालिए कम से कम पाँच मिनट के बाद, मतलब कि बॉयल आने के बाद भी आपने इसे पाँच मिनट अच्छी तरीके से उबालना है इसी तरीके से, और साइडों को ना स्क्रैप करते जाइए इस तरीके से, जो मलाई आ जाएगी ना तो उसको स्क्रैप करते जाइए, ठीक है। अब देख लेते हैं हमें आगे क्या करना है, Kheer Kheer हमें कैसे बनानी है, ठीक है। यहाँ पर देखिए मैंने डेढ़ कप के बराबर चावल लिया है और ये ना मोटे वाले चावल आते हैं, इसमें ना स्टार्च ज़्यादा होता है। तो ये बासमती राइस नहीं है या कोई जूना राइस नहीं है, जो बोलते हैं ना पुराना हो गया है, एक दो साल या तीन साल दस साल एज किया हुआ, ये वो नहीं है। नया चावल लेंगे, स्टार्च ज़्यादा होता है उन चावलों में। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ कप ले लिया है दो लीटर दूध के लिए। तो आधा हम क्या करेंगे इस टाइम पर मिक्सी के जार में डाल देंगे इस तरीके से। तो तीन से चार टेबल स्पून के करीब मैं ऐड कर रही हूँ। और इसी के साथ ना ये मेरे पास दो ब्रेड के स्लाइसेस हैं, तो ये दो ब्रेड के स्लाइसेस का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ दो लीटर दूध में, ठीक है। क्वांटिटी भी आपको बता रही हूँ कितनी ऐड करनी है। अच्छे से इसे तोड़ लेंगे और चावलों के साथ ऐड कर लेंगे और इसमें ऐड कर लेंगे हाफ कप के बराबर पानी। और इसका ना क्या करेंगे, फ़ाइन पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे, बिल्कुल फ़ाइन पेस्ट बनाना है हमें, ठीक है। तो अब ये देखिए बिल्कुल फ़ाइन पेस्ट मैंने इसे बना लिया, तो बस ये रेडी है। और ये देखिए बिल्कुल फ़ाइन मैंने पीसा है, ये देखिए बिल्कुल लिक्विड ही मिक्सचर हो जाना चाहिए, चावल और ब्रेड पता ही नहीं चलने चाहिए कि इसमें है, ठीक है। तो ये हो गया, इसे साइड पर रखेंगे। और यहाँ पर देखिए दूध में हमारे बॉईल आ रहा था, तो जो हमने बचे हुए चावल लिए थे ना उसको हाथों से मसल लें ताकि ना ये टूट जाए बीच में से, ठीक है। तो ये कनी टाइप में ये बन जाएगा। और फिर क्या करिए, उसको दूध में ऐड कर दीजिए, उबलते हुए दूध में ऐड कर दीजिए और फ्लेम लो रखिए इस पॉइंट पर। और उसके बाद ना जल्दी जल्दी मिक्स कर लिए, वरना क्या होगा ना कि गांठें पड़ने लग जाती हैं दूध में। तो लो रख के आपने चावल ऐड करने हैं, उसके बाद लगातार इस तरीके से चलाते हुए आपको कुक करना है, ठीक है।
लगातार इसी तरीके से चलाएं। तो चावल जो कि हमने भीगे भीगे हुए लिए थे, दो से तीन घंटा मैंने उसे भिगा दिया था। आधे घंटे के लिए भी भिगाएंगे तो चलेगा, लेकिन मैंने दो से तीन घंटे के लिए उसे सोक कर लिया था। तो ये बहुत ही जल्दी से ना क्या होगा, सॉफ्ट हो जाएगा, नरम हो जाएगा। तो इसी तरीके से लगातार हम इसे चलाते रहेंगे। चलाने के बाद अच्छी तरीके से चावलों को कुक करेंगे जब तक कि जब तक कि चावल हमारे ना अच्छी तरीके से गल नहीं जाते, मतलब जो हमने चावल कनी ऐड करी है वो जो गल जाए उतना हम इसका वेट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने साइडों से स्क्रैप किया है, चावलों को अच्छी तरीके से उबाल लिया है। तो अब मैं देखिए इसे चेक कर रही हूँ, थोड़े से गर्म है तो इसे चेक करें, हाथों से देखिए मैश हो रहे हैं। ये चावल हमारे जो हैं कुक हो चुके हैं। तो इन्हें इसी तरीके से रहने देना है। अब हम इसमें क्या ऐड कर लेंगे, जो हमने पेस्ट बनाया था आ, आ, ब्रेड का और चावलों का जो पेस्ट बनाया था हम इसमें ऐड कर लेंगे। और गैस का फ्लेम बिल्कुल रो लो रखिएगा इस पॉइंट पर, वरना तो क्या होगा कि गांठें बहुत ही जल्दी से पड़ जाएंगी। लो रखिएगा और फिर कंटिन्यूसली स्टर कीजिएगा, बिल्कुल नहीं छोड़ना है। अगर आपने छोड़ दिया तो यहाँ पर गांठें बन जाएंगी, ठीक है। तो आपने जल्दी जल्दी इसे चलाना है इसी तरीके से, गांठें बनने नहीं देना है। गैस का फ्लेम लो रखिए, अच्छी तरीके से मिक्स करिए, थोड़ा सा मीडियम हाई कीजिए फिर गैस के फ्लेम को, और फिर लगातार इसे चलाते रहिए जब तक कि जब तक कि बॉयल इसमें नहीं आ जाता। कंटिन्यूसली चलाइएगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर दो टेबल स्पून के बराबर ऐड कर लिया है कटे हुए बादाम और दो ही टेबल स्पून के बराबर मेरे पास है कटे हुए काजू। तो ड्राई फ्रूट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जो चाहे वो डाल सकते हैं, ठीक है। तो अच्छी तरीके से इसे लगातार स्टर कीजिए और साइडों को ना अच्छी तरीके से स्क्रब कीजिए इस तरीके से। तो ना क्या होगा कि जो साइड में लगेगा ना मलाई वगैरह आ जाएगी तो वो Kheer में मिलते चली जाएंगी, ठीक है। इस तरीके से लगातार हमें इसे जो हमने मिक्सचर बनाया था ना ब्रेड और चावलों का, डालने के बाद लगातार इसे चलाना है, लगातार जब तक कि इसमें बॉयल नहीं आ जाता तब तक के, और नहीं छोड़ेंगे क्योंकि अगर छोड़ दिया उस पॉइंट पर आपने तो फिर क्या होगा कि इसमें गांठें बन जाएंगी, ठीक है। तो बस इसे लगातार मैंने इसे चलाया अच्छी तरीके से। देखिए बॉयल आने लगे, गांठें भी नहीं बनी है और ये हमारी परफेक्ट जो है देखिए Kheer जो है इसमें गांठें नहीं बनी है और सीधे हल्की हल्की गाढ़ी हो गई है। आपको लग रहा होगा मैंने चम्मच से आपको दिखा दिया है, देखिए इस तरीके से कितना गाढ़ापन इसमें आ गया है। बिल्कुल भी पानी अलग नहीं है, चावल अलग नहीं है और आपको लग भी नहीं रहा होगा कि हमने इसे इसमें mawa नहीं ऐड किया है, इसमें हमने Condense Milk नहीं ऐड किया है। इसका टेक्सचर इतना परफेक्ट बनकर आता है। देखिए पीछे अच्छे से कोट हो रहा है, मैं बैक से आपको दिखा रही हूँ चम्मच पे, देखिए अच्छी तरीके से कोटिंग आ गई है। तो इस तरीके से आपने कुक करना है और इसके बाद इस पर ऐड कर लीजिए वन कप के बराबर चीनी। तो शक्कर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, मीठा कम ज़्यादा। तो यहाँ पर मैंने 250 ग्राम के लगभग मैंने शक्कर ऐड करी है, ज़्यादा नहीं ऐड करी है, ठीक है। अच्छी तरीके से इसे कुक करेंगे और आप देखेंगे ना कि इसकी जो थिकनेस है वो कम हो जाएगी शक्कर ऐड करने के बाद, क्योंकि शक्कर भी अपना पानी रिलीज़ करेगी। तो शक्कर को अच्छी तरीके से जब गल जाए ना तो उसके बाद फिर से आप पाँच मिनट के लिए इसे कुक कर लीजिए, ठीक है। तब तक के जब तक कि आपकी मनपसंद कंसिस्टेंसी इसमें आ नहीं जाती उतना आप इसे कुक करेंगे, ठीक है।
तो बस बहुत ही आसान है ये Kheer बनाना। देखिए कोटिंग कितनी अच्छी आ रही है, बैक पर मैं आपको चेक करके दिखा रही हूँ। बहुत ही मज़े की टेस्टी बनी थी, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। आपको लगेगा ही नहीं कि आपने इसमें कुछ नहीं ऐड किया है, ना मिल्क पाउडर ऐड किया है, ना Condense Milk ऐड की है, ना mawa ऐड किया है, लेकिन उसके बावजूद ये बहुत ही मज़े की बनकर तैयार होगी। तो ये देखिए Kheer हमारी अच्छी तरीके से पक गई है, अच्छी सी कोटिंग आ गई है, इतनी कंसिस्टेंसी मुझे इनफ है। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे इलायची पाउडर, करीब हाफ टी स्पून के बराबर, ज़्यादा नहीं ऐड कर रही हूँ। आप यहाँ पर केवड़ा एसेंस भी ऐड कर सकते हैं या वाटर ऐड कर सकते हैं। अगर आपको और अच्छा फ्लेवर इन्हेंस करना है या आपको बिल्कुल मार्केट जैसा या बावर्ची जैसा टेस्ट चाहिए तो ठीक है। यहाँ पर मैंने इलायची पाउडर ऐड कर दिया है, अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है, बिल्कुल रेडी हो चुकी है हमारी Kheer. एक बॉयल आने देंगे इसमें और इसका टेक्सचर देखिए आप, बिल्कुल परफेक्ट है, लग ही नहीं रहा कि हमने इसमें कुछ नहीं ऐड किया है, बस बस तीन चीज़ों से ही बनकर तैयार हो गई है हमारी Perfect Kheer. अगर आप नहीं चाहते कि इसमें आलमंड वगैरह डालें या फिर काजू या बादाम वगैरह डालें तो आप वो भी मत डालें, तो भी ये बहुत ही मज़े की लगेगी। तो बस ये देखिए कितनी मज़े की, कितनी अच्छी लग रही है, बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हुई थी। तो इस तरीके से ज़रूर बना के देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी।
हार्डली बस बनकर तैयार होती है। तीन चीज़ों से इंग्रेडिएंट बहुत ही कम है, ना खर्चा है ना कुछ है। तो सेम रेसिपी फॉलो कीजिएगा और मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कीजिएगा। मिलूंगी मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।